मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, साल 2022 में jivitputrika vrat कब है, जानिए दिन व तारीख, पूजा विधि क्या है, शुभ मुहूर्त कब है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, jivitputrika vrat एक अत्यंत महत्वपूर्ण उपवास का दिन है। jivitputrika vrat में माताएं अपनी संतानों की सुरक्षा व स्वास्थ्य के लिए पूरे दिन तक पूरी रात निर्जला व्रत उपवास करती हैं। यह व्रत हिंदू कैलेंडर के अनुसार आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर जीवित्पुत्रिका का व्रत किया जाता है। यह उपवास मुख्य रूप से भारत के बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, नेपाल आदि राज्यों में बड़ी उत्साह के साथ मनाया जाता है। जितिया व्रत के पहले दिन महिलाएं सूर्योदय से पहले जागकर स्नान करके पूजा करती हैं और फिर एक बार भोजन ग्रहण करती हैं और उसके बाद पूरा दिन निर्जला रखती हैं। दूसरे दिन सुबह स्नान के बाद महिलाएं पूजा पाठ करती हैं और फिर पूरा दिन निर्जला व्रत रखती हैं। व्रत के तीसरे दिन महिलाएं पारण करती हैं। सूर्य को अर्घ देने के बाद ही महिलाएं अन्न ग्रहण कर सकती हैं। मुख्य रूप से पर्व के तीसरे दिन झोर भात, मरुआ की रोटी और नोनी का साग खाया जाता है। अष्टमी को प्रदोष काल में महिलाएं जीमूतवाहन की पूजा करती हैं। जीमूतवाहन की कुशा से निर्मित प्रतिमा को बनाकर धूप, दीप, अक्षत, पुष्प, फल आदि अर्पित करके फिर पूजा की जाती है। इसके साथ ही मिट्टी और गाय के गोबर से सियारिन और चील की प्रतिमा बनाई जाती है। प्रतिमा बन जाने के बाद उसके माथे पर लाल सिंदूर का टीका लगाया जाता है। पूजन समाप्त होने के बाद jivitputrika vrat की कथा सुननी चाहिए। इस व्रत को करने से संतान की उम्र लंबी होती है और माता पिता ही नहीं बल्कि पूरे कुल का नाम रोशन करता है। मित्रों, आपको बता दें कि साल 2022 में jivitputrika vrat 18 सितंबर 2022 दिन रविवार के दिन मनाया जाएगा और अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 17 सितंबर 2022 को दो बजकर चौदह मिनट पर और अष्टमी तिथि समाप्त होगी 18 सितंबर 2022 को चार बजकर बत्तीस मिनट पर।